दोस्तों, KARAMCHARI UNION YouTube news channel पर मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं। दोस्तों, OROP one rank one pension के संघर्ष ने नया मोड़ ले लिया है। जी हां दोस्तों, अब जो हमारे पूर्व सैनिकों ने अपना दृढ़ संकल्प बना लिया है, अब मोदी सरकार की मुश्किलें बढ़ने वाली है। जी हां दोस्तों, क्या अपडेट Jantar Mantar से प्रोटेस्ट को लेकर आई है और क्या हमारे पूर्व सैनिक एक्स सर्विसमैन वेटरन्स ने रणनीति बनाई है, इसके बारे में जानकारी हम आपको वीडियो में देंगे और साथ ही बताएंगे कि क्या केस का स्टेटस अपडेट हुआ या नहीं। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे न्यूज़ चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे आपको आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हम सबसे पहले एक बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की केस इन्फॉर्मेशन में जाकर इन्फॉर्मेशन देख लेते कि आज 4 अगस्त हो चुका है और जो केस स्टेटस है वो अपडेट किया गया है या नहीं। उसके बाद हम आपको Jantar Mantar की अपडेट देंगे। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ खुली हुई है। इसमें जब आप केस स्टेटस में जाते हैं तो आपको यहाँ पर ईयर और डायरी नंबर फिलअप करना होता है। तो सबसे पहले यहाँ डायरी नंबर हम फिलअप कर लेते हैं, कैप्चा फिलिंग कर लेते हैं। 7102 जो डायरी नंबर है आपको पता है कि 19818 है, मैं कई बार आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ दोस्तों। ईयर 2016 है और इसके बाद इसको सबमिट कर देते हैं। सबमिट करने के बाद यहाँ पर केस इन्फॉर्मेशन ओपन हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जो केस स्टेटस है वो अभी तक पेंडिंग ही शो हो रहा है। आज 4 अगस्त हो चुकी है, लेकिन जो केस स्टेटस है वो अभी तक अपडेट नहीं किया गया है। और इसके कारण जो हमारे Jantar Mantar पर एक्स सर्विसमैन वेटरन्स धरने पर बैठे हैं, उन्होंने क्या रणनीति बनाई है वो आप देख सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि वन रैंक वन पेंशन के ऑफिशियल पेज पर सेवन आवर्स पहले, 7 घंटे पहले यह अपडेट दी गई है कि 4 अगस्त 2021 को 2243 दिन प्रोटेस्ट को, वेटरन्स के प्रोटेस्ट को हो चुके हैं और जो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने कोई भी हियरिंग की डेट अभी तक नहीं दी है। और जो हमारे इसी के साथ आप देख सकते हैं जो हमारे फार्मर्स का प्रोटेस्ट चल रहा है उसे आज 251 डेज हो चुके हैं, लेकिन कोई उस पर भी प्रतिक्रिया सरकार की दिखाई नहीं दे रही है। दोस्तों, कल भी मैंने आपको बताया था कि OROP के जो नेता है उन्होंने यह शेयर किया है कि there is a need of diversify, intensify and spread our movements all over the country to force the government to agree to our demands और चेंज it. हमारे जो देश में अलग-अलग तरीकों से OROP के लिए आवाज़ उठाई जानी चाहिए, तभी जो गवर्नमेंट है वो हमारी डिमांड्स को पूरा करने के लिए एग्री होगी। जी हाँ दोस्तों, जो हमारे पूर्व सैनिक एक्स सर्विसमैन वेटरन्स हैं, वो लगातार धरना प्रदर्शन पर अपनी रणनीति तैयार करते हुए और लागू कर रहे हैं। विभिन्न क्षेत्रों से लगातार जंतर मंतर पर ज़्यादा से ज़्यादा पूर्व सैनिक पहुँच रहे हैं। दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जो मोदी सरकार दावा कर रही है वन रैंक वन पेंशन का, उसके बारे में हमारे वेटरन्स एक्स सर्विसमैन पूर्व सैनिकों का क्या कहना, आप क्लियरली देख सकते हैं। माननीय सुप्रीम कोर्ट एवं कोश्यारी कमेटी द्वारा पास की गई सही वाली वन रैंक वन पेंशन की परिभाषा को जब तक भारत सरकार लागू नहीं कर देती, तब तक यह धरना प्रदर्शन इसी प्रकार से जारी रहेगा। ये हमारे एक्स सर्विसमैन का कहना है। सरकारों ने जो वन रैंक वन पेंशन देने का आश्वासन दिया है, वह सही रूप से वन रैंक वन पेंशन नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं जो सरकार की वन रैंक वन पेंशन की परिभाषा है, वो हमारे पूर्व सैनिकों ने उसके बारे में बताया कि वह सही वाली परिभाषा उसकी नहीं है, बल्कि उसमें काफ़ी सारी विसंगतियां हैं, जिससे कि वन रैंक वन पेंशन की परिभाषा ही बदल जाती है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जो सभी समर्थक हैं उनसे उन्होंने आवेदन और प्रार्थना की है कि भारतीय पूर्व सैनिकों का पूरा समर्थन दे। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जैसे कि आने वाली पीढ़ी को भारतीय सेना के कोई भी जवान जो रिटायर होते हैं उनकी पेंशन में भेदभाव न हो। दोस्तों, वे लगातार भूखे प्यासे जंतर मंतर पर जो हमारे पूर्व सैनिक वेटरन्स बैठे हुए हैं, वे केवल अपने हक के लिए नहीं बल्कि हमारी भावी पीढ़ी जो भावी जवान होने वाले हैं उनके लिए भी लड़ाई लड़ रहे हैं, ताकि उन्हें उनका असली हक से उनका हक उन्हें दिलवाया जा सके, उन्हें वन रैंक वन पेंशन के लिए संघर्ष न करना पड़े, क्योंकि अगर यह अभी लागू कर दी जाती है तो भावी पीढ़ी के लिए यह लागू रहेगी और उन्हें इसमें भेदभाव नहीं होगा। दोस्तों, हमारे सभी पूर्व सैनिक वेटरन्स एक्स सर्विसमैन लगातार अपनी रणनीतियाँ बना रहे हैं। जैसे ही जंतर मंतर से कोई अपडेट आती है या फिर केस स्टेटस में कोई भी अपडेट आती है, अभी आज या एक दो दिन बाद जैसे भी कोई भी अपडेट आती है, हम आपके साथ तुरंत फिर से जुड़ेंगे और आपके लिए शेयर करेंगे जो भी इन्फॉर्मेशन होगी। दोस्तों, इस वीडियो में यही जानकारी थी। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। फिर मिलते हैं किसी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।